तो ये है मारुति सुजुकी एस्प्रेसो का LXI वेरिएंट सीएनजी में। इस वीडियो में आज हम इसी कार को देखने वाले हैं क्या क्या फीचर्स आपको इस कार के इंटीरियर में ऑफ़र करे जाते हैं और कैसा है इस कार का एक्सटीरियर लुक। तो वैसे आप देख सकते कुछ इस तरह की लगती है इस कार की फ्रंट प्रोफ़ाइल। जो फ्रंट बम्पर है वो आपको ब्लैक कलर में मिल जाएगा। बॉडी कलर बम्पर आपको इस वाले वेरिएंट में देखने के लिए नहीं मिलता है। तो चलिए फिर स्टार्ट करता हूँ मैं इस कार की फ्रंट प्रोफ़ाइल से। तो ये कुछ इस तरह की मिल जाती है आपको इस कार की हेडलाइट। हेलोजन बल्ब मिल जाएगा आपको उसकी हेडलाइट में और इंडिकेटर में। बीच में सुजी का लोगो मिल जाएगा और जो ग्रिल रहने वाली है वो आपको पूरी ब्लैक मिलने वाली है। ना ही आपको फ्रंट में फोग लैम्प कुछ ऐसा देखने के नहीं मिलता है। सिर्फ़ आपको फ्रंट में हेडलाइट और बीच में सुजी का लोगो मिल जाएगा। जहाँ पर एस्प्रेसो लिखा गया है वो नंबर प्लेट की स्पेस दी गई है और साइड प्रोफ़ाइल कुछ इस तरह की है कार की। तो भी थर्टी इंच के आपको उसमें स्टील व्हील्स मिल जाते हैं। व्हील कवर्स भी आपको उसमें देखने के लिए नहीं मिलेंगे। 145 बाई 80 आर थर्टीन इनकी प्रोफ़ाइल है। इनसे ऊपर की साइड आपको कोई भी क्लैडिंग नहीं मिलेगी। इंडिकेटर इस कार की फेंडर पे मिल जाएगा। कुछ इस तरह का इस कार का O R B M black colour में मिल जाएगा आपको। डोर हैंडल्स भी आपको बॉडी कलर के नहीं मिलेंगे, की लगाने के लिए मिल जाएगा आपको, लॉक अनलॉक करने के लिए। ए पिलर, बी पिलर और सी पिलर आपको इस कार में बॉडी कलर का मिल जाएगा। और साइड से देखने में कुछ इस तरह की लगती है कार। और ये रही इस कार की बैक प्रोफ़ाइल। ऊपर की side spoiler, high mount stop lamp. और इसके ग्लास पर आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, जैसे वाइपर डिफोगर हो गया। ये रही इस कार की टेल लाइट। हेलोजन बल्ब मिल जाएगा आपको इसकी टेल लाइट में, इंडिकेटर बैक लाइट में भी आपको बल्ब मिलने वाला है। सूजी का लोगो की लगाने के लिए मिल जाएगा आपको, बूट को खोलने के लिए, एस्प्रेसो की बेजिंग, नीचे की side reflectors, parking sensors, black colour में बम्पर मिल जाएगा, बॉडी कलर का बम्पर नहीं मिलेगा आपको, बैक वाला। और भाई कुछ इस तरह की लगती है मारुति सुजुकी एस्प्रेसो एक्सटीरियर से देखने में। तो चलिए फिर मैं आपको इस कार का बूट दिखा देता हूँ। जैसे कि आपको पता होगा इसमें सीएनजी किट लगी हुई है। फिर आपको कितना बूट स्पेस मिल जाता है इस कार में वो मैं आपको दिखा देता हूँ। कार की बूट को खोलने के लिए आपको यहाँ पर मिल जाएगा। वैसे तो आपको इस कार में 270 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है, पर लेकिन सीएनजी किट लगने के बाद तो फिर आपको बहुत कम स्पेस मिल जाएगा इस कार में। पार्शियल ट्रे भी नहीं मिलती है आपको इस वाले वेरिएंट में।
तो वे कुछ तरह का था इस कार का एक्सटीरियर लुक, जैसा कि आपने देखा, ना ही आपको जो फ्रंट बम्पर है वो आपको बॉडी कलर का मिलेगा और ना ही कुछ आपको ज़्यादा फीचर्स देखने के लिए मिल जाते हैं। डोर हैंडल्स भी आपको बॉडी कलर के नहीं मिलते हैं, ना ही आपको उसमें बिल कवर्स मिल जाते हैं। पर लेकिन ठीक ठाक कार है, अगर आप कोई इतने कम प्राइस में देख रहे हैं कोई कार जिसमें आपको सीएनजी मिल जाए तो देखने में भी ठीक ठाक लगे तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन बन जाती है। बस एक कमी जो लगी इस कार में आपको सेफ्टी नहीं मिलती है, इस कार में आपको ज़ीरो स्टार सेफ्टी रेटिंग मिल जाती है। अगर सेफ्टी होती इस कार में तो बढ़िया हो जाता। तो इस कार में आपको बढ़िया एटी एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है और एक हज़ार सीसी का इंजन 58 बीएचपी की पावर 78 एनएम का टॉर्क। और इसी के साथ जो कंपनी क्लेम करती है इस कार का माइलेज वो 31 किलोमीटर पर केजी का माइलेज क्लेम करती है सीएनजी में। तो मैं बात करता हूँ पेट्रोल के बारे में, तो भाई 24 किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से माइलेज आपको दे देगी ये वाली कार। और इसकी जो कंपटीशन में है अल्टो एट हंड्रेड, आप उस कार को भी देख सकते हैं। तो चलिए फिर इस तरह का था इस कार का एक्सटीरियर लुक, जो जो फीचर्स आपको इस कार के एक्सटीरियर मिल जाते हैं वो तो मैंने आपको दिखा दी। तो चलिए फिर मैं आपको इस कार का इंटीरियर दिखाता हूँ, फिर क्या क्या ऑफर करा जाता है आपको इस कार के इंटीरियर में। और ये रहा इस कार का ड्राइवर साइड डोर, और जो पूरा डोर है वो आपको ब्लैक कलर मिल जाएगा। जो इंटीरियर भी है वो आपको पूरा ब्लैक कलर में देखने के लिए मिल जाएगा। पावर विंडो नहीं मिलेंगी आपको, मैनुअली एडजस्ट करना पड़ेगा आपको। वाटर बोतल के लिए स्पेस, डॉक्यूमेंट रखने के लिए स्पेस, स्पीकर की हाउसिंग मिल जाएगी आपको इसके ड्राइवर साइड डोर में। सीट को रिक्लाइन करने का मिल जाएगा। जो सीट कवर लगे हुए हैं ये एसेसरीज का पार्ट है। तो वैसे आप देख सकते कुछ इस तरह का मिल जाता है आपको इस कार का इंटीरियर। जो पूरा इंटीरियर आपको पूरा ब्लैक कलर में देखने के लिए मिल जाएगा। और स्टीयरिंग व्हील कुछ इस तरह का है, पावर स्टीयरिंग मिल जाएगा आपको। इस पे भी आपको कोई भी क्रोम नहीं दिखने वाला है, ना ही आपको स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स। बस आपको यहाँ पर एक सुजुकी का लोगो मिल जाएगा। S R S air bag की बैजिंग मिल जाएगी। इस कार में आपको दो एयर बैग्स मिलने वाले हैं, एक एयर बैग आपको यहाँ पर मिल जाएगा और एक एयर बैग आपको वहां पर मिलने वाला है इस कार में, जो कि कुछ इस तरह का लगता है स्टीयरिंग व्हील। जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो आपको यहाँ पर नहीं मिलता एस्प्रेसो में। जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो आपको बीच में दिया जाएगा कुछ इस तरह का। और नीचे की साइड आपको एंफोटेनमेंट सिस्टम की हाउसिंग मिल जाएगी। एंफोटेनमेंट सिस्टम आपको इस वाले वेरिएंट में देखने के नहीं मिलता है। और उससे नीचे की साइड आपको हज़ार लाइट का बटन मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको मैनुअल एसी मिल जाएगी, जिसके कंट्रोल्स आपको कुछ इस तरह के मिल जाते हैं। यहाँ पर भी आपको कुछ नहीं मिलने वाला है। थोड़ा सा स्पेस फिर आपको यहाँ पर दिया जाएगा, दो का फोल्डर। और फाइव गियर मैनुअल ट्रांसमिशन में रहने वाली है कार, जिसका गियर नोब आपको कुछ इस तरह का मिल जाता है। इस पर भी आपको कोई भी क्रोम इंसर्ट देखने के लिए नहीं मिलेगा इसके गियर नोब पर, जो कि इसको थोड़ा बहुत प्रीमियम बना दे।
और ये रहा इस कार का हैंड ब्रेक और यहाँ पर भी आपको थोड़ा सा स्पेस दिया जाएगा, कुछ आपको रखना है तो आप यहाँ पर रख सकते हैं। और ड्राइवर साइड का एसी वेंट कुछ इस तरह का है इस कार का। ये जो कार है आपको अगर सीएनजी में शिफ्ट करनी है तो आपको यहाँ पर आप इसका बटन दिया जाएगा, यहाँ पर आप इसको शिफ्ट कर सकते हैं सीएनजी में या फिर पेट्रोल में। और बीच में आपको दो एसी वेंट्स मिल जाएंगे कुछ इस तरह के। डैशबोर्ड कुछ इस तरह का लगता है इस कार का। को ड्राइवर साइड एसी वेंट कुछ इस तरह का है। और ये रहा को driver side door, water bottle के लिए स्पेस मिल जाएगा, डॉक्यूमेंट रखने के लिए स्पेस मिल जाएगा। और ये रहा इस कार का ग्रैब हैंडल, मैनुअल विंडोज मिलने वाली है। और इस कार में आपको फिक्स्ड हेडरेस्ट मिल जाएंगे कुछ इस तरह के। इस कार पे सीट कवर लगे हुए हैं जो कि इसका एसेसरीज का पार्ट है। और ये रहा इस कार का सनवाइजर, वैनिटी मिरर नहीं मिलने वाले आपको, सिंपल मिल जाएगा। केबिन लैंप आपको यहाँ पर मिल जाएगा येलो लाइट में। और ये रहा इस कार का आईआरवीएम, डे नाइट एडजस्टमेंट नहीं मिलने वाली है। और ये रहा को ड्राइवर साइड सनवाइजर, इसमें भी आपको वैनिटी मिरर नहीं मिलने वाला है। तो मैं आपको इस कार का ग्लव बॉक्स दिखाता हूँ, कुछ इतना स्पेस आपको इस कार के ग्लव बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए फिर कुछ इस तरह का था इस कार का फ्रंट सीट पर बैठकर जो भी कुछ आपको मिल जाता है। वैसे आप देखते हैं ना ही आपको इसमें इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है, ना ही आपको पावर विंडो मिल जाती है। कुछ ऐसा इंटीरियर है इस कार। और ये इस कार का back door, door opener black colour, power window नहीं मिलेंगे आपको, मैनुअली करना पड़ेगा। ना ही आपको वाटर बोतल के लिए स्पेस, डॉक्यूमेंट रखने के लिए स्पेस मिलेगा आपको इस कार के बैक डोर में। तो चलिए फिर मैंने आपको इस कार की फ्रंट सीट तो दिखा दी थी, मैं आपको इस कार की रियर सीट दिखाता हूँ कितना स्पेस फिर आपको यहाँ पर मिल जाएगा। और जो ड्राइवर सीट है मैंने अपनी हाइट के हिसाब से एडजस्ट कर दी है, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कितना लेग रूम आपको इस कार में मिल जाएगा। तो ऐसे आप देखते हैं कुछ इतना लेग रूम आपको इस कार में मिलने वाला है। हेड रूम की आपको थोड़ी बहुत कमी लगने वाली है अगर आपकी हाइट सिक्स फीट है तो। और रियर सीट पर बैठकर कुछ इस तरह का लगता है इस कार का dashboard. Fixed head rest front में और बैक में भी आपको फिक्स्ड हेड रेस्ट मिलने वाले हैं। ग्रैब हैंडल आपको यहाँ पर मिल जाएगा और रेयर में भी आपको कुछ इस तरह का डोर मिल जाएगा। थोड़ा सा स्पेस फिर आपको यहाँ पर मिलने वाला है। रियर एसी वेंट्स आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगे। तो चलिए फिर कुछ इस तरह का था इस कार का इंटीरियर, जो भी सब कुछ था इस कार के इंटीरियर वो मैंने आपको दिखा दिया है। तो चलिए फिर कुछ इस तरह का था इस कार का बुक राउंड, जो जो फीचर्स आपको इस कार के इंटीरियर और एक्सटीरियर में मिल जाते हैं वो मैंने आपको सारे बता दिए। ये इस कार का एल एक्स आई वेरिएंट था, जैसे कि आपने देखा इंटीरियर में आपको कुछ ज़्यादा नहीं मिलता है और एक्सटीरियर में भी आपको कुछ ऐसा नहीं मिलता है। और जो बात करता हूँ इस कार के प्राइस के बारे में, तो इस कार का जो प्राइस है वो five lakh eighty thousand rupees price इस कार का ऑन रोड दिल्ली में। आप अपनी सिटी के हिसाब से देख सकते हैं या फिर आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं अपनी सिटी का नाम, मैं आपको इस कार का ऑन रोड प्राइस भी बता दूंगा। तो अगर आपको इस कार के और वेरिएंट की वीडियो देखनी है, फिर आपको किसी और कार का बुक राउंड देखना है तो आप मेरे चैनल को विजिट कर सकते हैं। मैंने इस कार के और वेरिएंट की वीडियो या फिर और कार की वीडियो भी अपने चैनल पर बना के डाल रखी है, आप बात से उसको देख सकते हैं। या फिर आपको फ्यूचर में ऐसी वीडियो देखने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।